मुझे देख रहे हैं Mannu Rathee यूट्यूब चैनल पे chandigarh jbt भर्ती कोर्ट का फैसला और B.El.Ed का क्या है मामला। देखिए B.El.Ed, B.El.Ed यानी बैचलर्स इन एलिमेंट्री एजुकेशन मैंने भी कर रखी है, B.El.Ed मिरांडा हाउस से कर रखी है भाई मैंने। अब ये B.El.Ed का मामला ये इतना तूल क्यों पकड़ रहा है, आखिर क्या है सारी बात। देखिए chandigarh में जेबीटी भर्ती आई, ठीक है, वहां पर अब एक कोर्ट का फैसला आया है। कोर्ट का फैसला क्या आया है आपको मैं ये दिखा देती हूँ। उन्नीस नौ दो हज़ार चौबीस की ये जजमेंट है, ठीक है। मामला क्या था कि बहुत सारा ये वैकेंसी आउट हुई, ठीक है। इस वैकेंसी के अंदर देखिए क्या किया गया, आपका फॉर्म भरवाए गए, ठीक है, फॉर्म भरवाए गए, ठीक। और वहाँ पर जब एलिजिबिलिटी दी गई थी, जब वैकेंसी निकली थी, वो सिर्फ ये दी गई कि आपका ग्रेजुएट या इक्विवेलेंट हो किसी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, ठीक है, या आपने डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन कर रखा हो दो साल का, ठीक है, इसके बाद ग्रेजुएट के बाद, और आपका पास हो सीटेट, ठीक है, लेवल वन वाला, ठीक। अब इसको देखकर बहुत सारे एप्लीकेंट्स जो B.El.Ed थे, बच्चों के मैसेजेस मेरे पास भी आते थे उस दौरान कि मैडम हम B.El.Ed हैं तो हम क्या आवेदन करें, तो मैं हमेशा कहती थी हाँ आवेदन करो, क्योंकि B.El.Ed जो है वो आपका इक्विवेलेंट है जेबीटी के, ठीक है। उसको लेकर अगर मैं आपको दिखाऊं, ये मिनिमम क्वालिफिकेशन, ये गजट ऑफ इंडिया का दो हज़ार दस का आ, लेटर है, तो यहाँ पर जब आपकी मिनिमम एलिजिबिलिटी दिखाई दे रखी है कि पहली से पाँचवीं लगने की जो योग्यता है, ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं न्यूनतम पचास परसेंट अंकों के साथ उच्चतर माध्यमिक या इसके समकक्ष एवं चार वर्षीय प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र स्नातक यानी कि B.El.Ed. जब एनसीटी ने रिकॉग्नाइज कर दिया कि आप पहली से पांचवी लगने के लिए गजट ऑफ इंडिया में प्रकाशित है कि B.El.Ed वाले भर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए कैट के पास फिर ये बच्चे कुछ पास हो गए, ठीक है, इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ मगर इनको आउट कर दिया गया, ठीक है, कि भाई आपका जो है आपके पास डीएलएड नहीं है, ठीक है, अगर हम इसे B.El.Ed को ग्रेजुएट के इक्विवेलेंट माने तो तुम्हारे पास डीएलएड नहीं है। ये बच्चे चले गए कैट के पास, ठीक है, कैट में केस चला, केस का फाइनल फैसला निकल कर आया। फाइनल फैसला निकल कर ये आया कि देखिए बीच में और भी चीज़ें इसमें घुसी कि बीएड वाले भी घुस रहे थे, तो भाई सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के बाद तो बीएड आउट ही हो गया प्राथमिक से, वो अलग मामला है। कोर्ट ने भी ये बात कोर्ट की कि भाई बीएड और B.El.Ed को आप एक क्यों मान रहे हैं, बीएड तो बैचलर्स इन एजुकेशन है, इन्होंने तो बैचलर्स इन एलिमेंट्री एजुकेशन कर रखा है, ठीक है, ये अलग चीज़ होती है, ठीक है, ये आपका पहली से आठवीं के शिक्षक लगने के लिए ये मान्यता होती है, ठीक। अब ये सारी बातें हुई, ठीक है, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इन सभी बच्चों को बार बार बुलाया गया, ठीक है। ये Devesh Kumar versus U O I O R S, ये वही है बीएड वाला मामला था, और बीएड तो देखिए बाहर थी, ठीक है। इसके बाद कोर्ट का फाइनल जजमेंट क्या निकल कर आया, कोर्ट का फाइनल जजमेंट निकल कर आया कि भाई ये जब एनसीटी ने कह दिया, ठीक है, यहाँ पर the applicants were at a high pedestal than the required qualification. उनके पास सब कुछ है, B.El.Ed है रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से, जो कि एनसीटी ने रिकॉग्नाइज कर रखा है, ठीक है। ये बात बार बार मेंशन की गई, ठीक है। इसके बाद कोर्ट ने भी जो हमारा एनसीटी का जो मैंने आपको नोटिफिकेशन दिखाया कि कोर्ट ने भी कहा कि एनसीटी के नोटिफिकेशन के बाइंडिंग टर्म्स में ये बच्चे एजुकेशन क्वालिफिकेशंस हैं इनके पास, ठीक है। B.El.Ed and DElEd which is two years diploma in education, ठीक है, ये सेम कैटेगरी में फॉल करते हैं, ठीक है। तो इनको भी जेबीटी के लिए अपॉइंटमेंट के लिए इनके कैंडिडेचर को स्वीकार किया जाए, ठीक है। इसके बाद देखिए और भी यहाँ पर कि 2010 वाला जो मैंने आपको रूल दिखाया, ठीक है, तो ये आपके अलाउ किए जाते हैं B.El.Ed वाले। रिस्पोंडेंट्स को डायरेक्ट किया जाता है कि इनके कैंडिडेचर को कंसिडर किया जाए और इनको नियुक्ति दी जाए, ठीक भाई। फिर मगर मैं यहाँ पर कहूँगी जिन बच्चों ने केस किया उस तरीके से उनको तो जॉब मिल गई, मगर बहुत सारा B.El.Ed का ऐसा बच्चा होगा जो इनकी आर एंड आर ढंग से मेंशन नहीं थी, जिसके कारण जो है उसने आवेदन नहीं किया। तो भाई ये गलत बात है कि आप जब B.El.Ed है इक्विवेलेंट तो आपको स्पष्ट तौर पर वहाँ लिख देना चाहिए, जैसे डी ट्रिपल एस बी में लिख देते हैं कि B.El.Ed वाले प्राथमिक के लिए भर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यही बात हुई कि जिन B.El.Ed वालों ने रिस्क लिया कि हाँ हम तो हैं इक्विवेलेंट और पूरे श्योर थे, उन्होंने फॉर्म भरा, पेपर पास किया, इनको बेशक बाहर निकाला, पहुंच गए कोर्ट, दिखा दिया एनसीटी का नोटिफिकेशन, ठीक है, और गजट में भी इशू है वो भी दिखा दिया, कोर्ट भी मान गई और chandigarh प्रशासन को अब इनको जो है नौकरी देनी पड़ेगी, ठीक है। यही है सारा मामला। तो जिन्होंने लड़ाई लड़ी अपने हक के लिए उनको इंसाफ मिला। और B.El.Ed जो है भाई एक bachelors in elementary education course है, 96 के आसपास से चल रहा है। मैंने मिरांडा हाउस से किया था 2006 से 10 के बैच में, हमारा फाउंडर बैच था। तो B.El.Ed को लेकर सारी चीज़ें तो मैं बहुत अच्छी तरीके से समझती हूँ, ठीक है। और ये चार साल का कोर्स रहता है, इसमें आपकी जितने पेडागॉजिकल इम्प्लीकेशंस और आपका बैचलर साथ में, यानी ये बीए जमा जेबीटी है अगर मैं आपको सीधी भाषा में कहूँ। हालांकि डी ट्रिपल एस बी में अब जो है B.El.Ed से सीधा टीजीटी प्रमोट करने लग गए, पहले तो बीएड करनी पड़ती थी, ठीक है। और बहुत सारे B.El.Ed को डी ट्रिपल एस बी में भी टीजीटी की जॉब के लिए अब वो आवेदन कर पा रहे हैं, ठीक है। तो जितनी जानकारी थी आपके साथ मैंने साझा की। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, और कोई और भी क्वेरी है आपको B.El.Ed से रिलेटेड या टीचिंग भर्ती से रिलेटेड तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, आप ही का चैनल है तो आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you.